क्लास एर्थ इंग्लिश ग्रामर लेसन बन वाट इस सेंटेंस वाट इस सेंटेंस सेंटेंस इस ग्रूप को वर्ड विच मेक्स कम्प्लीट सेंस जो की पूरी एक सब कई शब्दों का समूझ जो मिलकर एक सही अर्थ देता है उजय से टॉम प्लेज टैनिस आई सौ ए ब्राइट स्टार शी मिस्ज़ दा ट्रेंट सेंटेंस को हम आगे पाँच पार्ट्स में डिवाइड करते हैं एसर्टिव इंटेरोगेटिव इंपेरिटिव एक्सलामेटरी और आप्टेकिव सेंटेंस के आगे हम चार और पार्ट्स करते हैं जैसे सब्जेक्ट और प्रेडिकेट एट्रिब्यूट और एड़बियल क्वालिफिकेशन इसको हम अलग-अलग रूप में समझते हैं एड़ब्यूट क्या होता है जो हम सेंटेंस के साथ यूज करते है जो ग्रूप आफ वर्ड जो है में सब्जेक्ट को क्वालिफाई करता है उससे हम एक्ट्रिब्यूट कहते हैं उसके बाद आता है अड़बियल क्वालिविकेशन और जैसे डॉक्स बार उसके बाद हम कहते हैं Water was sprinkled everywhere, sprinkled और everywhere, क्या चीज़ everywhere sprinkled की गई, water, और फिर हम देखते हैं, कि sentence को जब हम इन अलग-अलग parts में डिवाइड कर लेती हैं, attribute या adverbial qualification में, तो sentence को हम clearly समझ पाते हैं, कि sentence वाक्य क्या है और यह कितनी तरह से चल सकता है, इसके कितने parts वो सकते हैं, आगे, thank you.